हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। स्टार्ट करेंगे सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स, उनसे जुड़े इंपॉर्टेंट बातें, सवाल जो कमेंट सेक्शन में पूछे जाते हैं, जैसे कि LAXMI ORGANIC की अगर हम लोग बात करेंगे, या फिर आप चाहो तो LAXMI CHEM भी इस कंपनी को आप चाहो तो ऐसे भी कह सकते हो। सो आज के दिन कितना है, तीन चार परसेंट गिरते हुए देखने को मिल चुका है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर हम लोग देखेंगे तो शुरुआत जहाँ से हुई थी एक अच्छी तेज़ी बनी थी, फिर उसके बाद अभी नीचे ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो काफ़ी सवाल पूछे आते हैं कि इस कंपनी का क्या करे, कैसी है कंपनी। तो ऑब्वियसली दोस्तों बिजनेस को ग्रो करने के लिए यहाँ पे टाइम लगता है, ऐसा नहीं होता है कि बस तेज़ी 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 देखने को मिलेगी। अगर आपको कंपनी के बिजनेस के ऊपर भरोसा है तो बहुत लंबी पारी खेलनी पड़ती है, ठीक है, रखना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, बेच देना है, वो आपकी मर्जी। बट जैसे मैंने कहा, काफ़ी लोग पूछते भी है सर बिजनेस मतलब कितना टाइम देना पड़ता है। तो दोस्तों ऐसा कोई फिक्स टाइम नहीं होता है। मैं आपको, अ, ऐसा नाम तो ऐसा बोलना ठीक नहीं रहेगा, ठीक है, बट मेरे पास एक ऐसे भी कुछ स्टॉक्स है जो कि लगभग आप कह सकते हैं दस-दस साल पुराने हैं, ठीक है, उससे भी ज़्यादा पुराने हो सकते हैं। ये तो मैंने रफली ऐसे ही बोल दिया और मुझे लगता था एक ऐसे ही, मैं LAXMI ORGANIC की बात नहीं कर रहा, आप एक्स वाई जेड कोई भी स्टॉक पकड़ सकते हो। तो मुझे लगा था कि हाँ ये कंपनी काफ़ी अच्छा करेगी, ठीक है। ओवरऑल बिजनेस को देखकर ही मैं तो दाव लगाता हूँ, जैसे कि मैंने आपको सिखाया था। और कौन नहीं चाहता है कि तुरंत स्टॉक भागे करके, बट वो स्टॉक लगभग देखा गया तो चार से पाँच साल, चार साल ठीक रहेगा, चार साढ़े चार साल कुछ चला ही नहीं लिटरली, मतलब ऐसे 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 ही चलता था, थोड़ा ऊपर जाता था वापस नीचे आता था। एंड उसके बाद अगर देखा गया स्टॉक इतना भागा, मतलब क्या डबल ट्रिपल भागते ही चला गया, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये बिजनेस देखकर जो दाव लगाना होता है ना भाई, वो लंबी अवधि के लिए वो एक बहुत ही मतलब पेशेंस का खेल है। ऐसा नहीं कि बस चुटकियों में हो गया करके, ठीक है। एंड ऊपर से केमिकल इंडस्ट्री वाली कंपनी है, आपको पता ही है केमिकल सेक्टर में एक दबाव देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ये पॉइंट हम लोग को समझ में आना चाहिए। पेशेंस रखना मतलब ऐसा भी होता है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक्स छोड़ने पड़ते हैं, ठीक है, बट वो बिजनेस के हिसाब से ही छोड़ने पड़ते हैं। जैसे कि अगर रेलवे की बात करें, डिफेंस स्टॉक की बात करें, चलो डिफेंस तो अलग है, रेलवे स्टॉक्स की बात करें, दो दो ढाई ढाई साल तक नहीं चले थे, वो भी देखा गया तो शॉर्ट टर्म ही था। ऐसे कितने स्टॉक रहेंगे, तीन तीन चार चार साल नहीं चलते हैं। एंड उसके बाद सडनली आप चाहते थे जितना रिटर्न, उससे चार चार पाँच पाँच गुना ज़्यादा रिटर्न्स वो दे देते कुछ चंद दिनों में, ठीक है। तो जो इन्वेस्टमेंट का जो आपका स्ट्रैटेजी होता है ना दोस्तों, वो प्योर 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 बिजनेस को देखकर ही आपको समझ में आना चाहिए कि हाँ ये कंपनी कितनी बड़ी बन सकती है, एंड उस हिसाब से पैसा लगाकर छोड़ देना होता है। कुछ कंपनी मैंने मेरे पोर्टफोलियो में ऐसे भी ऐड करके रखी हुई है, ठीक है, जो लिटरली मैं मतलब आप ऐसा भी बोल सकते हो कि नेक्स्ट जनरेशन के लिए भाई छोड़ ही दिया मैंने एकदम, क्योंकि इंडिया जब बहुत आगे बढ़ेगा तो ये भी कंपनी बहुत आगे बढ़ सकती है करके, इसलिए मैंने एक पैसा लगाकर छोड़ दिया है। फिर वो दस परसेंट कल भागे या फिर कल बीस परसेंट गिरे, उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, प्रोवाइडेड इंटरनल इशू ना हो, तो उस हिसाब से देखकर बिजनेस देखकर खरीदना बेचना होता है। ऐसा नहीं कि चलो एंट्री कर लिया टू थर्टी फाइव का थ्री थर्टी फाइव हो गया तो अच्छा लग गया, हाँ अच्छा तो लगता है, फिर नीचे आ गया तो ख़राब लगेगा, तो ऐसा नहीं, ये तो SHARE MARKET में चलता रहता है। आप कोई भी स्टॉक देख लेना, जो भी आज मल्टी बैगर बने, अरे भाई बहुत पेन देते हैं वो स्टॉक, ऐसे एकदम ईजिली पैसा नहीं बनता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे KPI GREEN, ठीक है, आज के दिन लोअर सर्किट लगा है, कौन सी बड़ी बात है, बीच में अपर सर्किट में भागता है तो नीचे भी लोअर सर्किट के हिसाब से आएगा। तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा है, लगातार इनको काफ़ी सारे ऑर्डर्स यहाँ पे मिले हैं, ठीक है, तो अच्छी कंपनी है, कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी हाल ही में कॉर्पोरेट एक्शन भी हुए थे, Then FCL की बात करें तो केमिकल कंपनी, केमिकल कंपनी में एक अच्छी गिरावट देखने को मिली। ये तो कंपनी खास करके नोट भी करके रखी हुई होगी बिकॉज इसके नंबर भी अच्छे थे। वो जो चार टिक मार्क लगते हैं ना, मैंने वीडियो भी बनाया था कि आपका अनुमान क्या है, क्या एक्चुअल में वैसे नंबर्स आए हैं, बाज़ार जैसे चाहता था, एंड नेक्स्ट दिन क्या रिएक्शन भी पॉजिटिव आया था। अगर ये चारों टिक मार्क लग जाते तो एक वो कंपनी काफ़ी सॉलिड कंपनी यहाँ पे मानी जाती है, ठीक है। एंड उसके बाद अगर कभी करेक्शन हो जाता है तो आप ज़रूर ऐसे कंपनी के बारे में विचार यहाँ पे कर सकते हो। ज़ोर ज़बरदस्ती से कोई किसी के कहने के ऊपर स्टॉक खरीदना नहीं होता है दोस्तों। मैं अगेन कहना चाहूँगा वो एक डेढ़ साल नहीं चलेगा, आप छोड़ दोगे स्टॉक को, ठीक है। तो इतना सिंपल नहीं होता है मार्केट, जैसे कि मैंने कहा कि लॉजिकली खरीदना और उसके ऊपर अमल करना ये काफ़ी एक टफ पार्ट होता है, ठीक है। तो ये खुद से करने वाली चीज़ होती है, ऐसा नहीं बस वीडियो देख लिया मोटिवेट हो गए, स्टॉक नीचे आ जाएगा तो डीमोटिवेट हो जाएंगे, फिर पूछते चलोगे कि क्या करना है क्या करना है। तो इस कैटेगरी में मत आना, ये मैंने बहुत बार आप लोगों की चीज़ सिखाई है। इनिशियल स्टेज पे काफ़ी तकलीफ होती है ये चीज़ें समझने के लिए, क्योंकि मार्केट का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों एक ही है, एक्सपीरियंस। आप किताब कितना भी पढ़ लो, कुछ भी कर लो, जो एक्सपीरियंस आपको मार्केट देगा ना वो सबसे बेस्ट चीज़ यहाँ पे होती है। एंड एक्सपीरियंस अगर आप मार्केट में ले रहे हो तो वो खुद के दम के ऊपर होना चाहिए, ठीक है। अगर आप किसी के कहने के ऊपर कोई स्टॉक खरीदोगे बेचोगे तो आपका एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं रहेगा। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या बोलोगे, अच्छा उसके वजह से मुझे फ़ायदा हुआ या फिर उसके वजह से नुकसान हुआ, तो ये मत करना। जो भी करना है आपके लॉजिक के हिसाब से चलना है, तो आपको एक एक चीज़ समझ में आती है, ठीक है। एंड तब आप मार्केट में जेन्युइनली यहाँ पे क्या कर पाते हो, टिक पाते हो। वरना तो किताबें तो कितने लोगों ने पढ़ी थी कि पेशेंस होना चाहिए, मार्केट में बड़े बड़े साइकिल्स डाउन साइकिल आएंगे, कोविड जैसा साइकिल आ गया, कितने लोगों ने छोड़ दिया मार्केट को, ठीक है। तो जो प्रैक्टिकल जो नॉलेज है और जो एक्सपीरियंस है वो आपको यही खुद से ही डिसीजन लेने के हिसाब से यहाँ पे चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिल जाते हैं और वो ज़िंदगी भर आपको याद भी रहेंगे, ठीक है। बोलने के लिए आपको ऐसा लगता होगा कि ठीक है, बट एक्चुअल में जेन्युइनली यही चीज़ें काम करती है। बट काफ़ी लोग क्या करते हैं, मार्केट में टिकते नहीं है, खुद के दम के हिसाब से डिसीजन लेने ही उनको पसंद होता नहीं है। वो क्विक मनी कमाने के चक्कर में क्या कर लेते हैं, पैसा एक्चुअल में गंवा के आते हैं। देन बात करेंगे LIC, वापस हज़ार के नीचे आ गया, ठीक है। अगेन सरकारी कंपनी है, इलेक्शन का माहौल है तो चलता रहेगा। LIC कोई ख़राब कंपनी नहीं, बट हाँ इनके पास ग्रोथ के लिए जो अपॉर्चुनिटीज़ है काफ़ी लिमिटेड है, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि इसमें कोई पैसा डूबेगा करके, ठीक है, बट बनने के लिए भी काफ़ी मशक्क़त हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। एंड यूजुअली हम लोग मार्केट में आते कि थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेकर ज़्यादा रिटर्न कमाने के लिए, तो यहाँ पे देखा गया तो सरकार के डिसीजंस के हिसाब से काफ़ी चीज़ें निर्भर करती है कि कंपनी कैसी चलेगी, कैसे भागेगी करके, ठीक है। तो उस हिसाब से परफॉर्मेंस यहाँ पे इनका रहता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे TRIDENT, सिमिलर वे वैसे ही, ठीक है। अभी जब ये स्टॉक सिंगल डिजिट में चलता था, मैं हमेशा आपको लॉजिक देता हूँ, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, यानी मैं काफ़ी बार यहाँ पे बताया। एक्चुअली ये स्टॉक चलता था सत्तर सतहत्तर पे, ठीक है। मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूँ, जो बीच में पाँच साल में ये गया था, अगर आप चेक करोगे यहाँ पे, ठीक है, ये पचास जो भी साठ वॉट एवर, मैं दो हज़ार बाईस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इसके पहले की बात कर रहा हूँ। तो ये टॉप लेवल पे रहता था, फिर कंपनी ने वन इस टू वो एक के बदले दस शेयर, तो इसीलिए वो स्टॉक हम लोगों को छः सात रुपये पे देखने को मिल रहा था, ठीक है। एंड उस लॉजिक के हिसाब से आपको बताया था कि अगर आपको तुक्केबाजी भी करनी है ठीक है, तो उस हिसाब से करनी होती है कि चार्ट पैटर्न भी ऐसा है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ऐसा है, प्रमोटर भी लगातार माल खरीद रहे थे तो उसका बेनिफिट हो जाता है। बट वही चीज़ रहती है कि जब स्टॉक नीचे रहता है फिर कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं, फिर रॉकेट बन जाता है तो अच्छा लगता है, फिर आज नहीं तो कल तो नीचे आएगा ही। अभी टेक्सटाइल इंडस्ट्री मंदी चल रही है, इसमें अगर आप देखोगे जितने भी टेक्सटाइल वाले कंपनीज है, ठीक है, उसमें अगर कोई एक्सेप्शनली न्यूज़ आ जाती है तो ठीक है, तो फिर वो स्टॉक भागता है। बाकी जितना भी ये सेक्टर है ओवरऑल थोड़ा टफ टाइम से यहाँ पे गुजर रहा है, जो कि एक मार्केट में नॉर्मल सी चीज़ होती है। अगेन कहना चाहूँगा, ये हर किसी स्टॉक के साथ होता है। आपके पोर्टफोलियो में जो भी स्टॉक आपको नजर आ रहा है ना, उसके अच्छे दिन भी आएंगे, उसके बुरे दिन भी आएंगे। IT sector आपने देखा ना, काफ़ी अच्छा किया, फिर नीचे भी चला गया, फिर वापस रिकवर भी किया, कोई बात नहीं, आगे भविष्य में वापस कभी तो तकलीफ देगा, फिर वापस रिकवर करेगा, ये चीज़ें चलती रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे DMART, DMART की भी बात करें सेम वैसी कहानी। अभी DMART काफ़ी बड़ी कंपनी बन चुकी है, ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। एंड उसी के हिसाब से देखा गया तो हाँ, इनका जो स्पेस है कौन सा, रिटेल बिजनेस, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल रहा है। ये कंपनी खास करके ऑफलाइन के ऊपर ही ज़्यादा फोकस करती है, ठीक है। एंड बाकी जितने भी कंपनीज है वो ऑनलाइन के ऊपर ग्रो करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। निचले स्तर से थोड़ा अच्छा यहाँ पे कर रहा है, ठीक है। मैं इसको पीटी के लिए कंसिडर करते रहता हूँ, ठीक है। अभी भी साढ़े बारह परसेंट के हिसाब से रिटर्न बनने के लिए काफ़ी टाइम यहाँ पे लगेगा, बट ओवरऑल देखा गया तो ठीक है, एक एवरेज रिटर्न के हिसाब से इसको यहाँ पे देखा जाता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे TATA MOTORS, Tata motor EV में काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, बट येस इसको टक्कर देने के लिए काफ़ी कंपनियां काम यहाँ पे कर रही है। एंड वैसे एक कंपनी आप सभी लोगों को पता ही है जो कि है B Y D. Yes, B Y D की बात करें जो कि चाइनीज़ कंपनी, उन्होंने सीदान गाड़ी भी, अ, यहाँ पे हमारे मार्केट में तीसरी सीदान गाड़ी उन्होंने, म-, मतलब तीसरी इलेक्ट्रिक व्हीकल गाड़ी उन्होंने हमारे मार्केट में यहाँ पे उतार दी है। एंड प्लस उन्होंने यहाँ पे बताया कि आने वाले समय में BYD की बात करें तो और तीन नए मॉडल्स वो क्या करने वाले आप देख सकते हैं इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। टाटा मोटर को टक्कर देने की बात यहाँ पे वो कर रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें 2030 तक उनका तो एम है कि largest car maker in the world हम बनना चाहेंगे, ठीक है। ऑलरेडी टेस्ला के भी नाक में दम करके इन्होंने रखा हुआ है, सबसे ज़्यादा गाड़ी भी इन्होंने यहाँ पे सेल की थी। टेस्ला को इसके वजह से अपने कॉस्ट को भी यहाँ पे नीचे लाना पड़ा था, जैसे इलॉन मस्क ने सारी चीज़ें बताई थी, टेस्ला का शेयर ज़बरदस्त क्रैश हुआ था, ठीक है। तो ये ज़र-, ज़रूर हम यहाँ पे कह सकते हैं ये जो इस प्रकार की कंपनीज़ है इनको हल्के में लेकर यहाँ पे नहीं चलता है। एंड जैसे कि आपको पता है नंबर वन पोजीशन चलो कैप्चर करना टफ है, बट सबसे टफ होता है उसको रिटेन करना। तो टाटा मोटर हम कह सकते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिक व्हीकल में अभी इंडियन मार्केट में काफ़ी अच्छा लीडिंग पोजीशन पे देखने को मिल रहा है। बट क्या उस पोजीशन को आने वाले समय में अभी ये पच्चीस छब्बीस अभी मारुति भी आएगा, फिर भविष्य में टेस्ला तो कोशिश कर ही रहा है, और भी दुनिया भर की कंपनीज है वो यहाँ पे एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अपना जो लीडिंग पोजीशन है, ठीक है, उसको मेंटेन करना टाटा मोटर के लिए आगे बहुत टफ होने वाला है। तो जो भी टाटा मोटर के शेयर होल्डर है भाई, शेयर जो कंपनी का मार्केट शेयर है उसके ऊपर अच्छा फोकस रखो, ठीक है। इसी साल के एंड में महिंद्रा भी हम लोगों को अपनी एसयूवी लॉन्च करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, आज के दिन दो परसेंट यहाँ पे गिरा है, पाँच दिन में ढाई परसेंट गिरा है, ठीक है। सो SBI की बात करें तो एक ही चीज़ के चलते फोकस में यहाँ पे रह रहा था, कौन सा, Electoral Bonds की अगर हम लोग बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने तो फाइनली कल के दिन ही बोला था कि भाई आपको जो डेडलाइन दी है SBI को बारह तारीख, मतलब आज ही के दिन की बात है भाई, आपने क्या करना है, सिर्फ डेटा आपको प्रोवाइड करना है। तो Electoral Bond से रिलेटेड जो डेटा है, फाइनली हम कह सकते हैं दोस्तों, खबर यहाँ पे आते हुए देखने को मिली कि SBI meet Supreme Court deadline, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट ने उनको डायरेक्शंस दिए थे कि आपने यहाँ पे क्या करना है, इलेक्ट्रल जो बॉन्ड्स है वो यहाँ पे इलेक्शन कमीशन को यहाँ पे प्रोवाइड करने, जो भी डेटा आपने यहाँ पे देना है वो प्रोवाइड कर दो करके, ठीक है। वो कह रहे थे एक्स्ट्रा टाइम लगेगा, मैचिंग करना है करके, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा वो हम कर लेंगे, हमने आपको जो ऑर्डर दिया है वो फॉलो कीजिए। तो चलिए उन्होंने यहाँ पे फॉलो यहाँ पे कर लिया है। अभी आगे देखने वाली बात यहाँ पे रहेगी कि नेक्स्ट यहाँ पे क्या होता है करके। सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट यही रहेगा कि किसका उसमें नाम आता है। मैं अगेन कह रहा हूँ, नाम आना मतलब कोई गलत बात नहीं है, बट हाँ इस चीज़ को ज़रूर मैच किया जाएगा कि कौन से इंटरेस्टिंग कंपनी का नाम आ रहा है। अगर कोई कंपनी घाटे में होगी तो, और उसको भी अगर कोई ऑर्डर मिला होगा तो, तो ये एक चीज़ देखने वाली बात है। एंड I guess 15 तारीख तक ये भी बोला गया है सुप्रीम कोर्ट की ओर से कि भाई आप अपने वेबसाइट के ऊपर इन सभी चीज़ों का क्या करना है, नाम का जिक्र भी आपने करना है करके। तो वो एक देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को ज़रूर चेक करने के लिए SBI की वेबसाइट को तो ज़रूर विजिट करेंगे ही करेंगे। सो Electoral Bond से रिलेटेड ये फिलहाल तो चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी सुप्रीम कोर्ट में आगे की सुनवाई क्या होती है वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट रहने वाला है। नेक्स्ट बात करेंगे ऐसा स्टॉक जो कि 20% तक क्रैश होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जो कि है पैसा लॉट डिजिटल लिमिटेड। सो ये जो एक कंपनी है दोस्तों, इसके गिरावट के पीछे का रीज़न है हाई कोर्ट के ऑर्डर। यस, उन्होंने कहा है कि आपने अनफेयर लेंडिंग यहाँ पे की है, मतलब पैसा देने का यहाँ पे जो काम किया है, रूल्स एंड रेगुलेशंस को कंप्लीटली तरीके से तोड़ा है आरबीआई, प्लस उसी के साथ साथ सेबी की भी अगर हम लोग बात करें, उन्होंने इनके ऊपर आरोप लगाए थे कि जिस प्रकार से बिजनेस कर रहे हैं टोटली रूल्स रेगुलेशंस को ब्रेक करके यहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर आप चेक करोगे तो 125% तक interest rate per annum on loan ये यहाँ पे चार्ज कर रहे थे, अलग अलग नुस्खे यहाँ पे अपना कर। एंड हाई कोर्ट ने भी इनको फटकार यहाँ पे लगाई है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एनबीएफसी के जो लेंडिंग प्रैक्टिसेस होते हैं, जितने भी मतलब रूल्स रेगुलेशन है पूरी उनकी उन्होंने धज्जियाँ यहाँ पे उड़ाई है और इसी चीज़ के चलते उन्होंने ये कार्रवाई यहाँ पे की है। मतलब जो भी लोन इन्होंने प्रोवाइड किए हैं वो गलत प्रोवाइड किए, ये भी हाईकोर्ट ने बोला है। ऑब्वियसली अभी जो सामने वाला जो पार्टी है उनको भी 4 हफ्ते का टाइम दिया है कि आप भी अपना रिप्लाई यहाँ पे प्रेजेंट करो करके। तो देख लेते क्या रिप्लाई यहाँ पे देते हैं। बट उसी के पहले आप देख सकते हैं स्टॉक 20% तक क्रैश होते हुए देखने को मिल चुका है। उसके पहले स्टॉक ने एक तरफा जोरदार रैली दिखाई थी, 6 महीने में डबल यहाँ पे हो चुका था, बट अभी तेज़ी टिकना काफ़ी मुश्किल यहाँ पे हो सकता है because अनसर्टेनिटी का टैग इनके ऊपर लग चुका है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।